फ्यूर्स वेलकम बैक एंडर प्रोग्राम जी रार साब आधा जड़ा सेकंड वाला इश्यू है उस परे तुस्य की कहना चाहोगे इस इस इश्यूनों टाच करने तो पहला है दसना चोंदे हैं कि अभी जथे साड़े दर्शका ने बहुत सारा हुगारा जमें ऐसी एडिटोरियल दी गाल कीती सी उसनों दता है छे वीकेंड दे उत् volley जड़ा सड़ा वीकली कौलम खालसतान कौलिंग दे और उदे च है डान्ल टरंप धी साथ मुस्लमाँ देशां देशाहाँ जए देश्यूंदे पाबन दी दूनियाँ दे सारे रेफ्यूजिस देउते पाबन दी इस देउते और को मोंधी मोधी ने हिंदू कोलीशन ने सिपोर्ट किता है इस कॉलम नो साड़े जड़ा रीडर्स है उनने बहुत सरा है जे और एक कल पोस्ट हुए हुन तक बवन्जा हजार साथ सो फिफ्टी टू पॉइंट सेवन के इस दे वीवर्स ने इस दे रीडर्स ने जे पांच सो सतारह शेयर ने और जड़ार होएगा है असी जड़े तिन चार दिन दे सांजे होने के कट्थे वो फ्राइडे दे शोच डिसकस करया करांगे तांके ज़े परस्टनल इमेल्स नहीं भी आंदे हैं क्योंके कई कामेंट्स बड़े रीसर्च तो बाद कियाना किते हों देने बहुत सारे ताइब दे विच एक राहत मिली साथ मुस्लमान देशान दे साथ हजार तो ज्यादा होना वीजा होल्डर्स नो जना दे उत्ते इस बैन दा असर सी जड़ा एक सो वी दिन दा बैन लाया जी और मैं समय दे हैं भी जदो वसी फंक्शनल डिमॉक्रिसी दी गाल कर दे हैं और खास्ता अरे इस किसम दे डिसीजिन्स दे खलाफ आम लोकां दी अवाज बना हुए है उत्ते जुडिशरी ने और क्योंके पहली स्टेट वाशिंटन स्टेट सी जना ने चैलेंज कीता है जना किया सी अदारत चल जावागे इस फैसले है नो उनना ने जाज़दे सामने गया और उ सी मुबारकबाद अंदे हैं जो डिसीरी नों के फैडल जाजने भी फारण जड़ है उस जड़ा स्टेटा है ऐसी उननों काइम रख है जे नतीजे दे तो और ते हून अड़ड एरलाइन्स दे जड़ी हैं मेजर एरलाइन्स भी ने लफथांसा हुए बड़ शेयर वेज ह और यू एई और दूसरी ने थे हैं सी तड़ाताड जड़े ने ओ जना दे कोड़ वीजे सी किते रुके सी बच्ची किते हैं हस्पेंड किते हैं मां किते हैं प्यो किते हैं जे जे ओ सारे जड़े ने ओ कठे हो रहे ने और इस सारे नों जवें मीडिया ने फेर पोर्ट्र किते हैं जमें जेफ के ते उत्तर रहे ने पेशेंट जड़े ट्रैवलर और फैमिली यूनियन्स अक्षा एक मैं देख रहे हैं इसी दो बीबी आ इने सैरीन चेरे हुना दे हिजाब हुना दे सिरते ने इमें लगदा इसी भी संतनिया ने जे बिलकुल सैरीन पर अक्षा चो लगा था आर्थ तरफ तरफ हंजू बाग देने सो ए जड़े सारे ही एह हुमन आस्पेक्ट्स ने और असी समीदे हैं भी इस दे लई ना सिर्फ मीडिया है और आज जी हुना ही मैं प्रोग्राम तो पहला ख़बर देख रहे हैं सी कि तिन वड़ियां जड़े है जिना तो चैलेंज कीते है अदालत दे विच इस बेन दे फैसले नो के पाई असी इंप्लाइमेंट दन दे हैं साड़ा सारा कामकार दे दे खलोता हुन दे और उनने सेंफर्स को दी अदालत छूने एपल बिग नेम है फेसबुक है गूगर है आई तनना नो तुसी पासे कार दे हो तो बहुते कंदाज बजड़न के भी की करी है की करी है जी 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 बलागा किसी समय दे है कि भी एक पॉजिटिव साइन है कि जड़ियां इस लेवल दी हैं कमपनिज ने ओख लोती है और इदे नार इवन डिजनी और उबर दे जड़े सीओ सी जड़े के ट्रम्प दे एकन पैनल इन्हाने भी रिजाइन कर अँड़े और इस लेवल डेवल प्रेशर है ग्लोबल प्रेशर भी है जिवें बीबी आई इंग्लेंड दी प्राइम निस्टर जे उस सद्दा दे या उनू पता भी नहीं सी कि भी नहीं मुड़के हैं की करने पर इंग्लेंड दे विच इक मिलियन लोग का तो ने जड़ा प्रेशन किती भी नहीं ना सदो जे मीडिया जबी उस किसम दा गाल चाल पर ही होन जड़ा इवन उन्हादा स्पीकर है ब्रिटिश पार्लेमेंट दा है उन्हें एक है कि भी ए जड़ा सीं जे आएगा भी ट्रांप रॉयल विजिट दे होते है तो उन्हों असीं बिटिश पार्लेमेंट नूँ एड्रेस नहीं करन दे हांगे सो ए कॉमन्स दी उन्हाने क्या कि रेसिजम एंटु सेक्सिजम एड़ सपोर्ट फर एक्वालिटी बिफोर दा लाओ एंड इन इंडिपेंड़ जुडिशरी आइज जज़ा नहीं कह आज कहना है कहना है भी मैं बिलकु ठीक फैसले कीते है काल नो जो भी होया है जज रिस्पॉंसिबल होन गे के इना ने अमरीका नो किदर नो पे हीज़त है और कॉर्बिन ने जड़ी यह मंग कीती है कि वह यह जदों तक मुस्लमान मुलकां दे होते ट्रेवल बैन मिनिस्टर हॉल मिस्टर बर्कॉर टोल्ड एंपी इन रिस्पॉंस तु एपॉंटर इस्पीकर कह रहा होना दा मिस्टर बैकरो पार उने किया भी जो पहला तो मैं दा पहला है मैं सोईदा से भी नो आन दे ही है ना पर जदों दा माइग्रेंट बैन लाया है जे आएम इव समीदे है भी साड़ा और है भी ने और इदे जो आनने स्पीकर ने किया है we value our relationship with the United States if a state visit takes place that is way beyond and above the pay grade of the speaker However, as far as this place is concerned, I feel very strongly that our opposition to racism and to sexism and our support for equality before the law and an independent judiciary are hugely important considerations in the House of Commons. . . . . . . . . अपना जीब सीती हुई है जह हमायत का रहा है ने चंगी डिमाक्रेसी है उन्हें यूके ना जिसे लैवल दी रिलेशनशिप है अमरीका दी यूके खिलूता है कि अशी यह नहीं करना है अमरीका दे विचा जिना दे जड़े बिग नेम ने उन्हों सफर भी हो जिसके गाव फेस्बुक होए गूगल होए और एपल होए लेकन उख लोग है कभी नहीं यह गाल ठीक नहीं है और लेकन एक मैं जानकारी दे तो और ते मैं नू लगया कि भी बहुत यह नू शायद लगदा होए कि शायद पहली वारी में टरंप ने कारदता है एक बड़ा अच्छ आर्टिकल मेरी है नजरां चो गुजरे है जे उदे चुने पिछले दोसो साथ दी हिस्ट्रीच दस्या है कि छे वार पिछले दोसो साथ इस किसम दियां पाबंदियां जड़ा नेशनलिटी थे भी हाफ थे और एथनी सिटी थे भी हाफ थे भी अमरिका च्छ पहला भी सिंग रेफ्रेंच पहला भी गाल कीती सी भी है कनेड़ा अमेरिकाच इमिग्रेशन दियां नितियां अमरिकाच फर्स्ट वर्ल्ड वार वेड़े जड़े डॉक्टर पगत सिंग थेंद जड़े ने उनने लड़े उनना नो पर्पल हार्ट वरगा कोई अवार्ड भी उद होंदा सी और उन्हाने एक जड़ा केस कीता हलांके फर्स्ट वर्ल्ड वार निस्सो चौदा तो निस्सोनी तक लड़े सी जी उन्हाने सुप्रीम कोर्ट जाके यह भी प्रूव कीता है कि जड़ी साधी रेस है जड़े साध़्ा बोनी स्ट्रक्चर है फीचर ने हो सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसलेज किया है कि बेशक प्रूव करने तुसी काम्याब होए हो पार जदो लाव बने है सी उदो लाव दी इंटेंट ए नहीं सी कि लाव दी इंटेंट है इसी भी गोरे आदे लेए फिर इसी देख देए है सिलेवरी दा किना डाक चैप्ट रहे है सैकन्ड वन्ट वोर दे वे ले क्योंए अमरिका दे विच जपानियान इटैलियंज जर्मना नू चार चार साल ङेिये तारहmill ड़ताए सी चार साल उ yarvay नहीं सी सक दे हुनना दे उते पूरा सर्वेलैंसी पर जाना सिस्टेमय इम्मिरेशन दे उते बेहन किस त्री इरान, सुडान, लीबिया, सुमालिया, यमन इना स्टेटां चो साथ स्टेटां चो मुस्लमाना नो नबे दिना तक दीपाबंदी लाई है जी और यूएस ता रिफ्यूजी प्रोग्राम भी जड़ा उन्हें एक सो वी दिना दे लही सस्पेंड कीता है सीरियन रिफ्यूजी इसनों खासता हुरतें और सिर्फ जड़े ने इस साल दे विच पंज़ा हजार रिफ्यूजी ले जाएंगे और उन्हें चुप उन्हें कैए कि जी असी जड़े मुस्लमान देशां चो इसाई पाजरें ने उन्हानों असी पहल दे आंगे बेशक फैडल जाजे ने इसनों ब्लॉक किते है और इस सारे चुप जड़ा है उन्हें जड़ा च्छे पहली है कि ट्रामाने उस ते उते जिकरे हुंदा है कि दो सो साल की हुए है जे एक्सकलरशन आफ ता चाइनीज एक्सक्लूजन आफ ता चाइनीज ए प्रेजडेंट चैस्टर ए आर्थर सी अमरिका जने छे मेई अठारा सो ब्यासी नू छे मेई एठारा सो ब्यासी नू चाइनीज एक्सक्लूजन आफ पास किता है विच बैंड skilled and unskilled laborers and Chinese employed in mining from entering the US for 10 years was the first significant law restricting immigration to the country. तो एठारा सो ब्यासी इस प्रेजडेंट ने चैस्टर ए आर्थर ने एक्ट दे हुटे Chinese exclusion act दे दसक्र कीते जिदे थले सी के मायर और अन मायर ना कड़े है जड़ा unskilled है उना दे उत्ते जड़े Chinese मूल देने और mining industry ज़े खासता हुटे दस साल दी उना दे उत्ते पाबंदी है अमरीका ज नहीं आ सक्दे it came at a time when the US was struggling with high unemployment and although Chinese made up a very small segment of the country's workforce they were nevertheless scapegoated for its social and economic woes उना ने क्या जो दो भी हलाते सी अमरीका दे विचान एंप्लाइमेंट सी पामें Chinese वर कर दी बहुत छोटी गिनती सी पर उना नू बली दे बकरे बनाया गया है बाकिया नू खुश करन रही के देखो जी है सी जवें एक कर रहा है क्या जान एंप्लाइमेंट और अमरीका जानु जाब देने जू इस किसम दा चीनिया दे उत्ते पाबंदी 1882 जलाई सी दालाग सो प्लेस्टिक्शंचिंज उन चाइनिज हूर ओर अलेड़ी इन दा यू-एस फोर्सिंग दैम तो अब्टेन सार्टिफिकेट्स इन और तो री-एंटर इफ ते लेफ़ दा कंट्र and banning them from securing citizenship. The act expired in 1892. 1882 चे law बने है, 10 साल है कानून लाग बूरी है. 1892 चेड़े एक्सपायर हुए है, but was extended for further 10 years in the form of another jury act. This placed additional restrictions on Chinese residents of the country, forcing them to register and to obtain a certificate of residence without which they could be deported. उन्हें क्या जी दासार लाई लाई सी पर उन्हों दासार हुरुबदा आता है. और जड़े चीन ने इते रह रह रहे सी, उन्हां ते पाबंदी लाई क्या जी ओ अपना एक certificate residence ना कोल रखन, क्या किते रहने ने ने नी तासी उन्हां नों डिपोर्ट कार दे हैं. This changed in 1943 with the Magnuson Act which allowed some Chinese immigration and for some Chinese already residing in the country to become naturalized citizens but which maintained the ban on property and business ownership. कि अभी ए उन्नी सो तर्तारी तक रहा है, उदो उन्हां ने किया जी ठीक है कुछ Chinese क्योंकि फिर Second World War वेड़े, चियांकाई शेक जड़ा चाइना दा सी, अमरिका दा साथी सी. तो फिर उन्हां ने थोड़ी जी relaxation कीती कि अभी तुस्सी जड़ायो आ सकते हूं, जड़ाय रहा है ने उन्हां अन्वर्शी सिटिजनशिप देदने, पर उन्हां दे उत्ते पबंदी रही कि ओ बिजनस नहीं कोई बाय कार सकते, ओनर्शिप नहीं कार सकते। और इदे ब पर दूसरे सेकंड वर्ड वार वेडे, प्रेज़ेंट फ्रेंक्लिंड डी रुजवेट ता जमाना सी, as millions of people became refugees during World War II, U.S. प्रेज़ेंट फ्रेंक्लिंड डी रुजवेट अर्गूट अर्गूट ता रफुजवेट अर्फुजवेट अर्फुजवेट Nazi spies could be hiding among them, the country limited the number of German Jews who could be admitted the 26,000 annually. ये रुजवेट दे जमाने, मैंनो नहीं सी पता है, इस तो बाद ही पता लग गया है, के एवन यहुदियां दे उन्हा दे जुरम हो रहे सी यॉरप, इन्हें क्या रुजवेट ने, यहुदियां नो सी लेंदा ता उन्हा दे जर्मन दे ज Less than 25% of that quota was actually filled. यहा मतलब है भी 26,000 चो भी, 56,000 तो ज्यादा यहुदी इते नहीं आन दते हैं, सो ये रुजवेट दे जमाने हुए है, और इदे जिके सेंट लुईस ओशन लाइनर दा है गया जिके 973 पे सेंजर आये, सारे उन्हा यहुदी सी, पर अमरीका ने उन्हा इते चौता हिस्सा जिड़े सी, वो होलो कास्ट दे विच मारे गे, सो होने इस काल दी समझ आन दी है भी जे आज यहुदियां ने, आज नहा दे मैं आवी लेने, गूगल, फेस्बोक के नहा दे भी, बहुते यहुदी होन गे, संताड़ी 97 कंपणियां जो भी कटोगट पज़ और कंसर्टरेशन केंप पंच मारे गे, फिर अनार्किस बैंड, तीसरा बैंड जड़े इथे प्रेजिडेंट थियोर्डर रुजवेल्ट नहीं लाया है, जड़े ओसी मार्च तेन उनी सो तेन दे विच, के इन 1903 अनार्किस एक्स्क्रूजियन एक्ट, बैंड अनार्किस है, जे, क्योंके उनी सो एक दे विच अमरीकन प्रेजिडेंट विलियम मैकिनली दे उते गोड़ी चली और काफी जखमी होया है, ते ओ जड़े सी जने गोड़ी चलाई हो, अमेरिकन अनार्किस एक पॉलिश इमिग्रेंट ता लड़का है, इस तो बाद ए जड़े इमिग प्रेजिडेंट हैंरी ट्रुमेन, दा इंटर्नल स्क्यूर्टी एक्ट अफ नाइटिन फिफ्टी आलसो नोन अस सब्वर्सिव एक्टिविटी इस कंट्रोल एक्ट अफ नाइटिन फिफ्टी और दा मकारन अक्ट मेड इट पॉसिबल तो डिपोर्ट एनी इमिग्रेंट बिलीव टुवी मेंबर्स अफ ता कम्मिनिस्ट पार्टी एक उनी सु पंजाच साथ साल पाला है लाओ बढ़े है कि जेड़ा भी कम्मिनिस्ट है हुन्वी जो दो सी ग्रीन कार्ड दी एप्लिकेशन पर दे हो दे लिख रहा हुन्द है कि I was never a member of कम्मिनिस्ट पार्टी ए बिलीव जुर गया है इनागरेशन वेड़े भी और बहुत पलाबंद है जो मेरे मैं परस्टनली डिकार्ड करता है पर मैंनों नहीं सी पता है भी एरानिया जो उत्ते हुन्हें भी पाबंदी लाई सी अप्रेयल साथ उनी सो सीच अल्मोस्ट सैंती साल पहला है क्योंकि उ अमेरिकन प्रेज़ेंट जिमी कार्टर कट डिप्लोमेटिक रिलेशन विदेन इंपोस सैंक्शन उन एरान विए और एच आई वी पॉजिटिव जनानों एड़ेश हुई है छेमा बैन जड़े प्रेज़ेंट रॉनल्ड रीगन रीगन ने पाबंदी लाई यूस पब्लि हेल्थ सर्विस से एड़ेट एड़ेश के जन्हों एड़ेश हुई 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 है एच आई वी यह बड़ी डेंजरस है कंटीजियस है और जैसी हेल्म सेनेटर से गाई तों कैरोलाइना दा उन्हें हेल्म्स अमेंडमेंट कीती सी और उन नाइटीन एटी सेवन दे विच 1987 अमरीका ने एच आई वी पॉजिटिव जन्हा जड़ेश सी होना दे अमरीकान ते पाबंदी लाई और एजड़ा इदा बेस सी के होमोफाबिक और जीनोफाबिक के बारों आ रहें ने एक गेज नों हुंदा है है एच आई वी एड़ेश पहला दा है इसी के अफरीका च ने इस दे उते चेंज करनी शुरू की थी पर फाइनली अबामा ने इस नों ख़तम कीता है जो ए इतिहासक पर खेप देखना भी जरूरी है क्यों इरानियन बैन होए ज्यूजश होए एनार्किस ते होए चाइनीज ते होए एच आई वी पॉजिटिव ते होए सो दे विच मनुखता दी गाले ही निक है कि भी ओजड़े ने बैन शेह दोना दी हुए ओपोजिशन नीसी हुई आज जमें अमरिकाच जुडिशरी और दुनिया पर चलो खलोते ने जी रार सब इस सब दी जान कर देने लिए तोड़ा बहुत पर शुक्रिया थलाने ब्रेक फिर्स दुसरी किते नी जाना मिल दे आफर इस शुट ब्रेक